हेलो फ्रेंड्स ट्रैवल थ्री इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट मोकिश कुमार दोस्तो आज हम आमिर फोड के लिए निकलेंगे और आमिर फोड के लिए आप सुवे सुवे निकलिए आठ वजे के आसपास और जैपूर का ये सबसे फेमास टूरिस् आगर आप जैपूर आए और आमिर फोड नहीं आए तो आपकी यातरा अदूरी है तो समझ लो आपने कुछ नहीं देगा ये बहुत ही मेन और यहां का बहुत ही सुन्दर फोल्ट है जो की राजा मान सिंग ने बनवाया था ये करीवन 500 साल पुराना बताया जाता है दोस् यह है यहां की पार्किंग और पार्किंग से बहुत ही सुन्दर व्यू दिखाई देता है पूरा जो नीचे का एरिया है पूरा दिखाई देता है अच्छा बहुत ही सुन्दर है अरावली हिल्स पर बना हुआ है पहाड़ी एरिया है और बहुत ही सुन्दर बनते लगता ह और दोस्तों ये माटो लेक्स के सराउंडिंग बना हुआ है जिसमें जो मेन सोर्स वाटर है ना माटो लेक्स से आता है उपर से दिखाई देंगे तो माटो लेक्स सामने दिखाई देगी अब हम उपर एंट्रियेट की ओर चल रहे हैं आमिर फोड मोगल आर्किटेक्चर और राजपूत आर्किटेक्चर का मिक्चन है और ये रैड श्टोन और मार्वल से बना हुआ है इसमें अंदर गोशकर ही ये राइट साइड पे कैंटीन है कैंटीन में आपको खाने पीने का कुछ सामन मिल जाएगा और आगे टिकट काउ काउंटर से टिकट आप ले लिजिए और सामने राइट साइड में शिला माता टेंपल है और लेफट साइड में सिंस पोल है लौईंस गेट भी बोला जाता है इधर से भी एंट्रिय और हम यहां पहले माता मंदिर के दर्शन कर लेंगे और फिर आगे चलेंगे और यहां से भी हम उपर मेन गेट के और पहुच जाएंगे यह टेमपल बहुत ही पुराना है और उस जमाने में राजाओं ने बनवाया था जो की वो शिला माता को डेडिकेट होता है अब हम आमिर फोड में अंदर एंट्री लेंगे यह सामने जो गेट दिखाई दे रहा है इसे लाइन्स गेट भी बोलते हैं और सिंग पोल भी बोलते हैं इसमें अंदर गुचते ही आमिर फोड के लिए एंट्री है प्रॉपर पुराने जमाने में जब भी कोई VIP गेस्ट आते थे या महमान आते थे तो स्वागत के लिए ढोल बजाए जाते थे वो ढोल जो सिंग पोल है जो उसके उपर ही ढोल रखे हुए हैं और यह सामने हमें दिखाई दे रहा है यह दिवाने आम है यहां पर राजा प्रजा की समस्याओं का निवारन करते थे और यहां पर आम जनता की बैठक होती थी और उनकी समस्याएं सुना करते थे और उनका निवारन करते थे और अगर कोई अपरादी है उसके लिए फैसला सुनाया करते थे दोस्तों यहां से बाहर का वीव बहुत ही सुन्दर दिखाई देता है और यहां पर लोग फोटो वगएरा क्लिक्स करते हैं बहुत दी सुन्दर वीव हो यहां का पहाड़ी एरिया है तो बहुत दी सुन्दर लगता है इस एरिया को इसी लिए दिवाने आम कहा जाता था क्योंकि इसमें राजा आम जनता के लिए यहां पर बैठक होती थी और आम जनता की समस्याओं का यहां निवारन किया जाता था दिवाने आम की खास बात यहां कि इसमें 48 पिलर है जिसमें 16 पिलर तो मार्वल के हैं और 32 पिलर रेड स्टोन से बनाए गए है और इसकी डिजाइनिंग में हिंदू और मुसलिम कल्चर का मिक्चन दिखाई देगा यह इस तरीके से बनाया गया था कि इसमें दौनों का यहां से सामने दिखाई दे रहा है यह है सी स्मेल इसको गणेस पोल भी बोलते है क्योंकि इसमें गणेस जेकी मूर्ती बनी हुई है गेट के उपर और इसकी खास बात यह है कि यहां पर उपर रानिया बैठा करती थी रानिया जब राजा युद्ध के लिए जाता था रानिया प्रेयर करती थी कि हमारा सुवाग युद्ध से बापस लौट कर आए दोस्तों यहां से नीचे दिखाई दे रहा है यहां पर राजा समय जैस सिंग ने केसर की खेती करने की कोशिश की थी पर केसर यहां पर सक्सेस्फुल नहीं हुई क्योंकि राजस्थान गरम एरिया है और केसर थंडे एरियों में यहां पर सक्सेस्फुल होता है इसलिए यहां पर वो सक्सेस्फुल नहीं हुई थे और सामने जो दिखाई दे रहा है यह है टर्किश बात यहाँ पर राजा रानी नहाया करते थे इसनान करते थे यह जो पूरा एरिया है जो सीश महल वाला एरिया है जो पूरा यह पूरा राजा सवई जैसिंग ने बनाया था जो starting राजा मान सिंग ने की थी और फिर उसके बाद जो सुधार आगे की जो राजा पीडी उनके बंसर चलते गए उन्होंने सुधार करते गए थे यह पूरा बातरों में रिया है इनका यहाँ पर राजा रानी नहाया करते थे आमिर फोट में टोटल 99 टॉलिट्स हैं जो की सारे एक से हैं जो की महाराजा समय जैसिंग ने बनवाए थे उस जमाने के बने हैं और अभी तक चले आ रहे हैं अब हम सीस महल की ओर चलेंगे यहाँ से गेट में एंटरी लेने के बाद अंदर की ओर चलते हैं इसे गड़ेस पोल कहते हैं क्योंकि गेट के ठीक उपर गड़ेस जी की मूरती है पूरे महल में एक ही गड़ेस जी की मूरती है वो की यहाँ पर है इसलिए इसे गड़ेस पोल कहा जाता है इस गुएट में घुशने के बाद आपको जो पेंटिंग दिखाई देती है इसमें कहीं कहीं पर गोल्ड के पानी से पेंटिंग की गई है जो की लाइट पढ़ने पर चमकती है जो उपर की पेंटिंग है वो गोल्ड की है जो की लाइट पढ़ने पर बहुत अच्छी चमकत पर दोस्तों इस सामने दिखाई दे रहा है यह है दीवाने खास यहाँ पर राजा अपने खास लोगों के साथ पैठक किया करते थे सीक्रेट मीटिंग यहीं पर किया करते थे और अंदर दो महल है जो उनकी दो रानिया थी राजा सवाई जैसे उनके लिए बनाए थे इसको सीष मेल भी कहते हैं इसमें जो ना जो अंदर का आर्किटेक्चर है इसमें जो ना जो सीषे लगाए थे यह राजा ने बेल्जियम से मगवाए थे और इसमें बहुत सारी सीषे लगे हैं इसकी खास बात यह है कि जब राजा को थंडी ओंमें गरम एंवायर मेंट चाहिए होता था था थो इसमें लेम्पा की गर्माहट है वह उपर तक जाती थी और जो जो इन शीषे हैं इन शीष़ें को गरम कर देती थी जिससे कि पूरे हाल में गर्माहट हो जाए इसलिए इनोंने यह और जब राजा को दिन में भी अगर चांद तारे देखने होते तो क्या करते थे इनके नीचे जो है ना चारो तरब दिये जला दिये जाते थे जो दिये की जो रोशनी ना उपर शीशों पर पड़ती थी उससे यह सीशे इस तरीके से चमचाम आते थे ऐसा लगता था चांद आतारे दिन में ही नजर आ रही हो और जो इसमें अंदर के जो यह सामने आप देख रहे हैं ने अंदर का जो होल एक अब अन्दर जाना एलाव नहीं है पहले अलाव था इसमें एसी का कॉंसरेट देया गया है जो दिवार हैं दिवारों में उन्होंनों इस तरीके से सावर के लिए राजटा है जिससे कि हम उपर की तरफ जा सकते हैं अब को सामने दिखाई दे रहा है तुअ आइäreल आफिर दिखाते हैं सी थे दिखाते हैं एप अब हम सीडियों से उपर्टी ओर आ गए हैं और इदर का सारा जो हिस्सा है यह राजा मांच सिंग ने प्रफम ने बनवाया था यह करिवन यह फोर्ट जो राजा मांसिंग ने की थी और यह करिवन 500 साल पुराना फोर्ट बताया जाता है उन्होंने इस तरीके का अर्कि उपर बनवाय था और नीचे अपनी 12 बीबियों के लिए रूम लगवनाय थे और खास बात यह है उन्होंने इस तरीके की डिजाइन दी थी कि वो अपने रूम से 12 बीबियों के जो रूम थे उनकी जो रूम थे उनके अंदर जा सकते थे उनके महल से जो यह ना उनका कमरा थ जलता था कि राजा किसके पास है इसलिए उन्होंने इस तरीके का कॉंसेप्ट बनाया था जिससे राणियों में आपस में लड़ाई ना हो कि राजा किसके पास हैं किसके साथ गए हैं इसलिए यह कॉंसेप्ट बनाया था दोस्तों यहां से आप सामने देख रहे हैं ना दो कडाईयें दे रहे थी यहीं पर जोदा अकवार फिल्म की सूटिंग हुई थी यहीं पर एश्वरर राये ने यहां पर कडाईये में एक कडाईय में जो आगे वाली कडाईये इसमें खाना बनाया था हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो मैं कि यह जो पूरा एरिया इसे मान सिंग पैलिस कहा जाता है क्योंकि यह राजा मान सिंग ने बनाया था और अपनी बारा बीवियों के लिए बारा अलग अलग अपार्टमेंट्स बनाए थे इस पूरे को बनने में 25 साल लगे थे और मान सिंग पैलिस में जितने भी सैनिक हुआ करते थे वो सारे ट्रांस जेंडर के उन्होंने रखे थे जो ना कि मेल होते थे ना ही फीमेल दोस्तों अब हम एक्जिट की ओर चलेंगे वीचे आमिर फोर्ट के से बाहर निकलने की तरफ चलते हैं और वीडियो पर बने रहना दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना हम आपके लिए मस्ट मस्ट वीडियो बनाते रहेंगे और अभी ह फोर्ट में राजा अपने एसकेप के लिए यहां से निकलने के लिए गुप्तरास्ते से बनाया करते थे दोस्तों यहां पर है आमिर फोर्ट की शोविनियर शोप यहां पर उस जमाने के जो सिक्के थे वो यहां पर आप मिल जाएंगे जो आप खरीद सकते हैं दोस्तों यहां से स्टार्ट होती है टैनल जो की सुरंग है जो कोड्य में किलो में राजा महराजा अपनी सुरकषा के लिए और यहां से और जोब अ से कोई हमला करता है और उन्हें यहां से escape करना है तो इधन गुपतर रास्ते से बाहर निकल से यह यह टनल आमिर फोर्ट से जैगर फोर्ट तक जाती है करीवन सवा किलोमेटर की यह फोर्ट है और यहां से आप लोग जा भी सकते हैं करीवन 15-20 मिनट में आप जैगर फोर्ट पहुंच ज